सर्वली M.I.D.C. में हाइडरा क्रेन का बेल्ट टूटा पाइप गिरने से दो मजदूरों की मौत भिवंडी कल्यान रोड इस्तित सर्वली M.I.D.C. में रौनक डाइंग लिमिटेड कंपनी है जिसमें एक बड़े पाइप को हाइडरा क्रेन से उठाया जा रहा था उसी दोरान हाइडरा क्रेन का पट्टा टूट गया और बड़ी पाइप नीचे काम कर रहें मजदूरों के उपर गिर गई पाइप के नीचे दब जाने के कारण दो मजदूरों की मौत हो गई पुलिस जानकारी के मताबिक भिवंडी कल्यान रोड पर सर्वली M.I.D.C. इस्थित प्लॉट नमबर 9A में रोनक डाइंग लिमिटेड कमपनी है जहां पर 14 फिट लंबा हेवी वाटर प्री हीटर बॉयलर लगाने का काम शुरू था जिसके लिए बाहर से किराय पर हाइडरा क्रेन मंगाए गई थी पाइप को स्ट्रेप औन हाइडरा क्रेन की सहायता से उठा कर फिटिंग के लिए ले जा रहे थे उसी दोरान अचानक हाइडरा क्रेन का बेल तूट गया हाइडरा क्रेन का बेल तूटने से पाइप के नीचे खड़े मजदूर उपर गिर गया इस हादसे में बाला राम चौदरी उम्र 55 साल एवं आबा पाटिल उम्र 65 साल सहीद दो मजदूरों की घटना स्तल पर ही मौत हो गई इस हादसे के बाद कंपनी चालक ने कंपनी बंद कर दी है पुलिस ने दोनों शवों को पोस्ट माटम के लिए आई जी एम अस्पताल भेज दिया है इस्थानी ये कोन गाउं पुलिस मौके पर पहुँच गई है और मामला दर्च करने की कारवाई शुरू करती है